नमस्कार, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं nyay.tv। इस वक्त मैं मौजूद हूं supremecourt में और आज कोर्ट से प्रॉफिट मोहम्मद पर किए गए टिप्पणी को लेकर nupur sharma पर कोर्ट ने बड़ा फैसला दिया है। क्या है पूरा मामला और आज कोर्ट में क्या कुछ सुनवाई हुई, देखिए हमारी ये रिपोर्ट।
पैगंबर मोहम्मद पर आपत्तिजनक टिप्पणी को लेकर भाजपा से निष्कासित हुई nupur sharma को supremecourt से बड़ी राहत मिली है। justice surya kant और जस्टिस जेबी पारदीवाला की विशेष बेंच ने इस मामले की सुनवाई की। supremecourt ने nupur sharma के ऊपर दर्ज हुई सभी एफआईआर को delhi ट्रांसफर करने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने साफ किया है कि अगर किसी दूसरे राज्य की पुलिस जहां एफआईआर दर्ज हुई है वो जांच के दौरान अपना सुझाव देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। नूपुर के वकील ने याचिका दायर कर सभी मामलों को delhi ट्रांसफर करने की मांग की थी। उन्नीस जुलाई को हुई पिछली सुनवाई में अदालत ने नूपुर की गिरफ्तारी पर दस अगस्त तक के लिए रोक लगा दी थी। नूपुर ने अपने खिलाफ देश भर में दर्ज सभी एफआईआर को delhi शिफ्ट करने की गुहार लगाई थी। supremecourt ने इस पर केंद्र, राज्य और nupur sharma से एफिडेविट मांगा था। कोर्ट ने निर्देश दिया था कि nupur sharma के खिलाफ कोई दंडात्मक कार्रवाई नहीं की जानी चाहिए। सुनवाई के दौरान nupur sharma की ओर से पेश वकील मनिंदर सिंह ने उनकी जान को खतरा बताया था। गौरतलब है कि एक टीवी डिबेट में nupur sharma की कथित टिप्पणी को लेकर देश भर में हंगामा मच गया था, जिसके बाद supremecourt ने nupur sharma को नसीहत देते हुए केंद्र और राज्य सरकारों को नोटिस भेजा था। हालांकि कोर्ट ने यह भी निर्देश दिया था कि nupur sharma को दस अगस्त तक गिरफ्तार नहीं किया जाए। supremecourt में आज हुई सुनवाई में nupur sharma को बड़ी राहत मिली है।
देखिए, जो nupur sharma का केस है उसकी तीसरी बार आज सुनवाई हुई है supremecourt में। सेम बेंच ने, सेम खंडपीठ ने सुना है, जिसकी अध्यक्षता माननीय जज श्री सूर्यकांत कर रहे थे, उनके साथ जस्टिस जे बी पारडीवाला भी बैठे हुए थे। उन्होंने जो सत्रह जुलाई का ऑर्डर था उसको बरकरार रखा है। उस ऑर्डर में ये कहा था कि उनको, आ, जो वो है अरेस्ट से, यानी कि गिरफ्तारी से एंट्रीम प्रोटेक्शन है, वो कंटिन्यू है। दूसरी चीज़ जो आज इम्पोर्टेंट कही है वो ये कहा है कि जितनी भी एफआईआर पूरे देश में हुई हैं, जितनी भी हुई हैं, वो सारी एफआईआर क्लब करके, ज्वाइन करके delhi पुलिस अब उसकी इन्वेस्टिगेशन करेगी। वो उन्होंने अलाउ किया है, ऑर्डर दिया है। और भविष्य में भी अगर कोई एफआईआर, कोई और इस तरह की मांग उठती है तो वो भी delhi पुलिस को ट्रांसफ़र हो जाएगी। delhi पुलिस की एक विशेष जो टीम है, या आप कह सकते हैं डिपार्टमेंट है, जिसका नाम है intelligence fusion strategic operation unit, वो इसकी इन्वेस्टिगेशन करेगी पूरी तरीके से पूरे देश में। तीसरी चीज़ जो सबसे इम्पोर्टेंट थी, पश्चिम बंगाल गवर्नमेंट ने एक इसमें एमए फाइल किया था, मिसलेनियस एप्लीकेशन, उस तो उनकी तरफ से जो वकील थी सीनियर एडवोकेट मेनिका गोस्वामी, उन्होंने ये कहा कि ये ऐसा नहीं हो सकता है और आप कैसे अपना जूरिस्डिक्शन डिसाइड कर सकती हैं कि हमको यहाँ इन्वेस्टिगेशन करवाइए, वहाँ इन्वेस्टिगेशन करवाइए। तो supremecourt ने पश्चिम बंगाल सरकार का पक्ष सुनने से और उनको कोई भी राहत नहीं दी, उनका पक्ष मानने से मना कर दिया है। तीसरी चीज़ जो और है इसमें, उनको प्रोटेक्शन जो था इंटरिम प्रोटेक्शन अरेस्ट से, उसकी भी अभी पूरी छूट है, मतलब उसको पूरा तरीके से बरकरार रखा है।
देश और दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।